BCCI ने अब यह हाल ही में Team India के लिए 125 करोड रुपे की धनराशी का एलान किया था जिसको 42 मेंबर जो की Team India का उस campaign का हिस्सा थे जो की T20 World Cup में campaign गया था उसके हिस्से के साथ 42 लोग को बाटा जाना था तो अब ऐसे में अगर देखें तो Team India जो 15 सदश्य टीम थी उसको 55 करोड रुपे दिये जाने थे और उसमें राहूल द्रविन को भी 5 करोड रुपे दिये जाने थे अब ऐसे में Reports के मताबिक खबरें ये हैं कि राहूल द्रविन ने अपने 2.5 करोड रुपे जो थे हैं जो बांकी सपोर्टिंग कोचेज हैं जिसमें बैटिंग कोच बॉलिंग कोच और फिल्डिंग कोच उनको जितना पैसा मिलेगा उतना ही मैं भी लूँगा और ऐसे मैं अगर देखें तो राहुल द्रविण की जो यह चीज है यह काफी ज्यादा वाइरल हो रही है और ज्यादा तारीफ हैं हो रही है राहुल द्रविण के इस कारण काम को लेकर अब ऐसे मैं अगर देखें तो टीम इंडिया के जो 15 सदश्य स्कॉर्ड था उनको 55 करोड रुपे दिये जाने थे और इनके साथ ही राहुल द्रविण को भी 5 करोड रुपे दिये जाने थे इसक रुपे दिये जाने थे और ऐसे मैं अगर देखें तो राहुल द्रविण ने जो है यह धाई करोड अपने लोटा दिये यह कहकर कि धाई करोड रुपे जो बांकी कोचिस को मिल रहे हैं उतने ही मैं भी रखूंगा तो ऐसे मैं इसकी काफी ज्यादा तारीफ हैं हो रही है अब बात करेंगा टीम इंडिया की तो टीम इंडिया जो है राहुल द्रविण अब टीम इंडिया कोच नहीं रहे क्योंकि राहुल द्रविण का कोचिंग टैनियोर समाप्त हो गया था टीफ़ंटी वर्ड कप तक उनका कोचिंग टैनियोर एक्स्टेंड हुआ था और जि टीम इंडिया की कोचिंग करते हुए दिखाई देंगे और राहूल द्रविंट जो है उनका कोचिंग टैनियोर समाप्ठ हो गया है स्पोर्ट से जूड़ी तमाम खपरों के लिए पर इंडिया हिंदी के साथ बने रहे हैं